आज मैं वेजिटेबल के साथ मूंग दाल को कैसे बनाया जाता है, वो बना के दिखाने वाली हूँ। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं मूंग दाल को लिया हूँ और वेजिटेबल में परमल, ड्रमस्टिक, ब्रिंजल, कैरेट, पपैया, पंपकिन, पटेटो और इन सारी सब्जियों को मैं इस तरह काट के लिया हूँ और टमाटो लिया हूँ। सबसे पहले हम मूंग दाल को अच्छे से धो लेंगे। मूंग दाल को अच्छे से धो लिया हूँ। चलिए अब हम मूंग दाल को प्रेशर कुकर के अंदर डाल देते हैं। पानी, नमक, हल्दी पाउडर और टमाटर को डाल देते हैं। प्रेशर कुकर का लीड को हम अच्छे से बंद कर लेंगे। गैस ऑन करके हम प्रेशर कुकर को गैस के ऊपर रख देते हैं और एक सीटी आने तक हम इंतज़ार करेंगे। सीटी आ गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर लेंगे और कुकर में से सारा प्रेशर निकलने तक हम इंतज़ार करेंगे। देखिए, प्रेशर कुकर में से सारा प्रेशर निकल चुका है। अब हम प्रेशर कुकर के लीड को निकाल देते हैं। सारे वेजिटेबल को हम उसके अंदर डाल देंगे और प्रेशर कुकर का लीड फिर से लगा के हम गैस के ऊपर रख देते हैं और एक सीटी आने तक हम इंतज़ार करेंगे। प्रेशर कुकर में सीटी आ गया है। अब हम प्रेशर कुकर से सारा प्रेशर निकलने तक इंतज़ार करेंगे। देखिए, प्रेशर कुकर में से सारा प्रेशर निकल चुका है। अब हम प्रेशर कुकर के लीड को निकाल लेते हैं। दाल और वेजिटेबल अच्छे से पक चुका है और वेजिटेबल टूटा नहीं है। चलिए दाल को हम और एक बर्तन में शिफ्ट कर लेते हैं। दाल में तड़का लगाने के लिए मैं यहाँ पे ऑनियन और अदरक पेस्ट लिया हूँ। धनिया पत्ते को ऐसे काट के लिया हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सरसों का तेल डाल देते हैं। साबुत जीरा को हम तेल में दे देते हैं।
सूखा लाल मिर्च को हम दे देते हैं। कटी हुई अनियन को हम डाल के अच्छे से भून लेते हैं। प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें अदरक पेस्ट डाल के अच्छे से भून लेंगे। मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। मूंग दाल को अब हम तड़के में डाल देते हैं। टमाटो को दाल में अच्छे से मिला लेंगे और दाल में उबाल आने तक हम इंतज़ार करेंगे। दाल में उबल आ चुका है। कटी हुई धनिया पत्ते को हम दाल में डाल देते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। बन के तैयार हो गया है मूंग दाल दालमा। आप ऐसे ही घर पे बनाइए, खुद खाइए और सबको खिलाइए। ये उड़ीसा के हर घर में तैयार होने वाला दालमा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.